बीजेपी का एक ऐसा नीता तमिलनाडू में उभर के आया है, जो इसके लिए मीडिया इटेंशन काफी कुछ आ रहा है, वो है अन्नमलाईजी, तो वो काफी कॉन्फिडेंट है कि तमिलनाडू में बीजेपी को डबल डिजिट फिगर आएंगे, तो क्या ये उनका ओवर कॉ मैं कहता हूं, पाँच पाँच पीडी हमारी इस विचार के लिए भाँ खप चुकी है, तो एक निरंतर काम चला है, जब कॉंग्रेस से लोग निराश हुए तो पादेशिक पक्षों की तर्फ गए है, और लंबे अर्से तक पादेशिक पक्षों का जो कुछ भी काम का दे तो पादेशिक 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 पादेश पानीपुरिवाले करके मजा कुड़ाते थे लिकिन जब तमिलनावड़ी के लोग काशी संगमकारकम बाए और काशी का रूप रूपरंग देखा हुआ हुआ है इतो बहुत डेवलोप दिखता है बड़ी प्रगदी हो रही है इतो इते हो नेट्वर्क दिखता है तना गुच्सा पैदा हुआ है ओक गुच्सा पैदा डाइवर्ट हो रहा है बीजेवी की तरफ पोजिटिव बेब है और अन्नामला ये बहुत अच्छे अर्टुकलेट है यंग है बहुत ही अपनी IPS केडर में बहुत बड़ी प्रतिष्ठित नोकरी छोड़कर के आये हैं दू अच्छे इरादे वाला इंसान लगता है तो स्वाभाई गुरुप से उसके आकरशन का कैदर बना है और मेरी पार्टी की बिसेष्था है हम हर स्वाभाई गर्टी कारता है जिसमें ख्षमता है उनको ऑफसर देते हमारा कोई परिवारबादी तो पार्टी है नहीं परिवार से चलित पार्टी नहीं है जिन पार्टीों में आफ दे फैमिली, बाई दे फैमिली और फार दे फैमिली होता है और इसलिए हमारी हाँ तो हरे को ऑफसर मिलता है